हेलो सभी को नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे। जो बच्चे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है Study Mantra, जहां पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से, जिसमें हमने 125 के आसपास लाइव बैच से हरियाणा पुलिस में कांस्टेबल और 84 के लाइव रिकॉर्डेड बैच में कांस्टेबल्स, तेईस सब इंस्पेक्टर मेल, ग्यारह सब इंस्पेक्टर फीमेल, और बहुत अच्छे रिजल्ट हम देते हैं परमात्मा की दया से और बच्चों की मेहनत से और टीचरों के डेडिकेशन से। तो आप भी group d का आने वाला बैच ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में का लिंक है। सिर्फ चौदह सौ निन्यानवे रुपये फीस है, एक साल की वैलिडिटी है, डेली सात आठ घंटे की क्लास है। पढ़ने से सिलेक्शन होगा, गारंटी किसी चीज़ की लेते नहीं है, क्योंकि गारंटी किसी चीज़ की होती नहीं। group d में बहुत सारे बच्चे मैसेज करते थे। वैसे तो group d की पोस्ट एक बार ले लें, उसके बाद अपनी अच्छी तैयारी करना, और भगवान करे आप किसी अच्छी पोस्ट के लिए फिर तैयार हो, क्योंकि एक बार मेंटली आदमी स्टेबल हो जाए, इकोनॉमी स्टेबल हो जाए, सोशली स्टेबल हो जाए, तो आदमी का फिर फ्री माइंड से बहुत अच्छा मन करता है पढ़ने का, और पढ़ाई में मन भी लगता है और उसका इनपुट भी निकलता है। तो लगभग 116 कैटेगरी हैं, लगभग 116 के आसपास। उनमें से मैंने सिर्फ पाँच से छः कैटेगरी आपको बताऊंगा जो टॉप की हैं, जहां आप मतलब ये कहते हैं ना कि कोई भी काम धंधा बड़ा छोटा बड़ा नहीं होता। अम्मी जान कहती है, अम्मी जान को बोलना काम धंधे करने में पसीना आता है। तो काम छोटा कोई मतलब एक आप रोड पर बिछा रहे हो कुछ, वो तारकोल, कितना पसीना आएगा। अम्मी जान ने तो बोल दिया कोई काम धंधा छोटा बड़ा नहीं होता। और एक एसी में बैठ के कोई क्लरिकल काम कर रहा है, तो दोनों का फर्क नहीं है। ये प्रैक्टिकल चीजें में काम नहीं चलता है, फिल्मी डायलॉग होते हैं। बेलदार की पोस्ट सबसे अच्छी मानी गई है group d में, ध्यान रखना इस बात का। मस्त जॉब बता रहा हूं, ये मस्त जॉब का मतलब जहां आप पढ़ भी सकते हो, जहां आपको बहुत सारी चीजें हैं। एनिमल अटेंडेंट की है, मतलब एक सामाजिक दृष्टिकोण से भी आपको एक अच्छी जॉब बता रहा हूं। एक वर्कशॉप अटेंडेंट की जॉब आती है तीसरे नंबर पर, एक स्टोर अटेंडेंट की जॉब आती है। इन दोनों में आप खूब पढ़ सकते हो बेटा, खूब टाइम मिलेगा आपको, ठीक है। लैब असिस्टेंट है, प्रैक्टिकल होती है जो कॉलेजों में लैब असिस्टेंट की, दो तीन बजे कॉलेज खत्म होता है, उसके बाद आपको पता है कॉलेजों में जैसी प्रैक्टिकल चलती है, खूब पढ़ सकते हो, खूब आगे तरक्की कर सकते हो। ये टेलीफोन अटेंडेंट की है, इसमें भी टाइम मिल सकता है। सैनिटरी असिस्टेंट है, इसमें भी टाइम मिल सकता है। और हॉस्टल अटेंडेंट है। ये पोस्ट ऐसी है कि एक जो बच्चा डिग्निटी वाला है, कोई बीटेक एमएससी वाला बच्चा है, अगर उसको कुक का काम दे, मैं ये नहीं कहता कि कुक का काम छोटा होता बड़ा होता है, लेकिन उसको फील होता है। जैसे मैं आपको दिखाऊं पीएन, जैसे इसमें फील्डमैन कुक की नौकरी है, टीममेट की है, धोबी की है, रोडमेट की है, बार्बर की है। तो मुझे फील हुआ क्योंकि जब मैं ट्रेनिंग के दौरान था तो एक बच्चा बीटेक के बाद एमटेक भी किया हुआ बार्बर की जॉब कर रहा था, वो कटिंग कर रहा था और नया लेटर लड़का था। तो मैंने उसे पूछ लिया कि भाई एजुकेशन क्या है, क्योंकि उसका फ़ोन आया था तो फ़ोन पे बहुत उसकी जो वे ऑफ डिलीवरी थी वो बहुत गजब की थी, उसने इंग्लिश की वोकेबलरी भी यूज़ की। तो मुझे लगा ये पढ़ा लिखा ज़रूर है और इस इसी भर्ती में 2019-18 वाली में लगा है, प्लस और मैं एम टेक हूँ। आप यकीन मानिए एक इंसान होने के नाते आपको बहुत फील हुआ होगा कि मैं एमएससी हूँ और ये भी एम टेक है, मेरे इक्विवेलेंट है, मेरे से बहुत इंटेलिजेंट भी हो सकता है और बहुत इंटेलिजेंट हो भी, बट एक बार्बर की जॉब करता है बेचारा, क्योंकि हालात ऐसे हैं, कंडीशन ऐसी है भाई, बेरोजगारी ऐसी है, तो हम उसमें कुछ कह भी नहीं सकते। तो हम उसको एक एडवाइस दे के आया था कि पढ़ाई रखना, और वो बोल भी रहा था कि सर आपको भी पता है कि बीस पच्चीस हज़ार रुपये, अठारह हज़ार रुपये मिल जाते हैं और मैं उसकी तैयारी अपना ये तो करना पड़ता है सर, तो प्लीज़ आप भी अपना स्टेबिलिटी, ये पाँच छः कैटेगरी तब मिलेंगी जब आप group d में अच्छी रैंक होगी। तो यहाँ भी रैंक देखी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर आपको पोस्ट प्रेफरेंस भराया जाएगा तो आप अपनी टॉप कैटेगरी के डालोगे, टॉप उन्हीं को मिलेगा जो टॉपर होंगे। तो अपनी तैयारी को अभी से कंटिन्यू रखोगे तभी जाके थोड़े से बहुत अच्छी सी जॉब मिल जाएगी, ठीक है ना। वरना ज़िंदगी में जो काम हमने कभी नहीं किया, हमने खाना नहीं बनाया, ले हम तो बनाते हैं नौ दो हज़ार छः से वीएलडी करने हिसार तैयारी आए थे और 2023 2020 तक लगभग बाहर रहे हैं, हमने तो खूब बनाया है। लेकिन अब जब दूसरे के लिए खाना बनाओगे, कुक का काम करोगे, तब आपको बहुत रियलाइज होगा, तब आप सिस्टम को कोसोगे, अपने आप को भी कोसोगे, काश मैं अच्छी तैयारी कर लेता, काश मैं अब और अच्छी तैयारी कर लूं ताकि इस जो जिस चीज़ के लिए मैं बना हूं मैं उससे वो कर पाऊं। तो ये वीडियो सिर्फ मैंने इसलिए बनाई है ताकि तुम मोटिवेट हो थोड़े बहुत, और ये जो नोटिस आते हैं इनका कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है ना। अपनी तैयारी रखो, पचास का स्कोर हुआ, पचपन का स्कोर हुआ है, स्कोर उसी का होगा जो पेपर में बैठा है। बाहर जो बैठा है जिसने जिंदगी में कुछ नहीं उखाड़ा वो कैसे स्कोर करेगा। जिनका आज अस्सी हुआ है वो भी जिंदगी में कभी स्ट्रगल किया होगा, उनका भी कभी पचास आया होगा। तो इन चीजों से डिमोरलाइज नहीं होना, हमें हमेशा एक दूसरे से सीखना है। लव यू सभी को, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।